हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अर्पित कुमार शर्मा और मेरे साथ हैं
Rother Rother Jelis is my name.
तो रॉजर चेलिस यहाँ पर मेरे साथ हैं और आप लोग देख रहे हैं हमेशा की तरह हंड्रेड Percentile पर हमें, और हम लोग आज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं एक और नया कॉलेज जो हमारे top ten government colleges of MP की रैंकिंग में
सबसे कहीं ना कहीं चौथे नंबर पर आता है, राइट, तीसरा नहीं चौथा।
चौथे नंबर पर आता है। चौथा।
ओके, सो मैं आपको बता दूं, स्टूडेंट खबरी पे तो हमने काफी सारे यहाँ पर भी बनाए हुए हैं, लेकिन जो क्वेरी थी आप लोगों के क्वेश्चन थे कि भैया मुझे ये बताइए कि MITS के बारे में तो जानना ही जानना है, लेकिन इनको ये भी जानना है कि MITS में कौन सी ब्रांच कौन से नंबर पे आती है और भैया हम Choice Filling के टाइम पर किस हिसाब से Choice Filling करेंगे।
MITS की ब्रांचेस
तो जल्दी जल्दी से हम इस वीडियो को बनाते हैं और हमारा रिकॉर्ड भी है कि आज हम ये सारी वीडियो 10 वीडियो बनाने वाले हैं विद इन वन आवर्स के अंदर। Is it possible होना? तो चलो देखते हैं, इसको ट्राई करते हैं और जल्दी फटाफट,
ट्राई नहीं है, अब बोल दिया तो अब होगा।
हाँ होगा, अब जल्दी से फटाफट MITS
ओके, तो आज हम बात करेंगे माधव इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के बारे में। जैसा कि आप देख ही सकते हैं, Madhav institute of technology and science नाम है इसका। उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन का कॉलेज है,
संतावन 1957, तो आप समझ सकते हो यार काफी पुराना कॉलेज है। अगर जेईसी की बात करें तो 1947 में उसे आजादी मिली थी और एचजीएसआईटीएस को 1952 में।
47, 52 में
और अब भैया ये सबसे पुराना तीसरे नंबर का कॉलेज है, लेकिन डिमांडिंग वाइज अगर हम बात करें तो ये चौथे नंबर का कॉलेज है।
तो चौथे नंबर का कॉलेज।
और अगर इसमें भी हम बात करते हैं तो देखो यार AICTE से NBA से एक्रीडिटेड ये कॉलेज है, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। यहाँ पर 44-45 एकड़ में ये कॉलेज फैला हुआ है
ये कॉलेज, वैसे ये कॉलेज जो है वो मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में है, ये भी बता दें।
और कहीं ना कहीं सिंधिया से जुड़ा हुआ है, बहुत सारे लोगों को पता होगा, राइट, उसके नाम, उनके नाम पर ही है ये कॉलेज।
माधव राव सिंधिया से पुरानी सभ्यता से जुड़ा हुआ कॉलेज है।
<laughs> अभी नए वाले सिंधिया की बात नहीं कर रहे हैं, माधवराव सिंधिया की बात कर रहे हैं, राइट।
<laughs> पुराना।
सो आप क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे किस सभ्यता से हम कनेक्ट करें।
आ, पत, पता पता बड़े ज्योतिरादित्य से कर दिया कनेक्ट।
चलो ओके, तो चलिए जैसे कि मैंने बताया 45 एकड़ में बाकी सारी चीजें तो यार आप ढूंढ ही लोगे, ये सब पढ़ लोगे।
वेबसाइट पे पढ़ लेना, बाकी की सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर।
चलो फटाफट चलते हैं। प्राइवेट कॉलेज है definitely, oh sorry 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 government college है, I am so sorry.
government, government college है भाई। Government college actual में क्या है, देखो अभी क्या है, अभी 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 हम लोगों ने ना एक काउंसलिंग रखी थी, मैं बता भी रहा था आपको 26 को काउंसलिंग है, 26 को काउंसलिंग है, तो सर का जो दिमाग है ना थोड़ा सा घुमा हुआ है।
नहीं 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 मेरे दिमाग नहीं, ये देखिए हमारे एडिटर की गलती है, प्राइवेट <laughs> प्राइवेट, लेकिन तर्रा नहीं नहीं त, बहुत आए थे तो तारा, तारा भाई क्या है वो रोथर, तर रोथर बोले यार, मतलब क्या जोगिंदर, देखो ये क्या है, तो तारा भाई रोगिंदर मतलब सारा अच्छा तारा भाई रोथर।
<laughs> एडिटर की गलती है, लेकिन क्या है, लेकिन बच्चे बहुत आए थे उस दिन, उस दिन बच्चे बहुत आए थे बेचारा प्रेशर। जोगिंदर रोथर रोथर रोथर
<laughs> ओके सो यहाँ पर मैं बता दूं, तारा भाई रोथर नॉलेज यहाँ पर सही देगा, कोई करेक्ट भी कर मतलब गलत भी कर दे तो भी सही होगा।
गलत भी लिख देगा तो हम सही कर देंगे उसे।
कोएड है, जैसी बात है, टोटल फैकल्टी की बात करें तो 100 प्लस है। बीटेक में आप यहाँ पर ट्वेल्थ के बाद एडमिशन थोड़ा सा टफ हो जाता है, लेकिन इसमें जेडबलई मेंस के आधार पर आपको एडमिशन मिल जाएगा।
तीन लाख से कम रैंक है तो अच्छे थोड़ा सा लिटिल बिट चांसेस एक मिड ब्रांच का लो ब्रांच आपको मिल सकती है। हालांकि C S I T C चाहिए तो एक लाख के अंदर आपको कहीं ना कहीं आना पड़ेगा, एक लाख सवा लाख डेढ़ लाख के बाद आपको बड़ा मुश्किल है सी एस I T इसमें।
और अगर आप लोगों को ट्वेल्थ के बेसिस पर ये कॉलेज चाहिए तो भी आप लोगों के परसेंटेज जो है वो 75% या उससे ऊपर होना चाहिए, उसके बाद ही आपको इस कॉलेज के अंदर दाखिला मिलने की कुछ उम्मीदें जागेंगी।
कुछ उम्मीद, और वो भी ऐसी ब्रांचेस में, मतलब जो बची बचाई ब्रांचेस हैं, मतलब जब छड़ रहा माल छट गया तो वो वाला माल आपको मिलेगा, और वो बचेगा क्या ले दे के यार ऑटोमोबाइल हैसियत बचेगी।
बच्ची बचाई ब्रांचेस छट गया, हाँ छटा हुआ
और अगर ऐसी हम ब्रांचेस की बात करें तो यार केमिकल ब्रांच बच जाएगी। बस इन्हीं दो ब्रांचेस में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर ट्वेल्थ के बेसिस पे आप यहां पर एडमिशन लेना जा रहे हो तो।
तो
लेकिन लेकिन अब फिर से बताएं कि भाई काउंसलिंग के बारे में भी हम बताते हैं कि how to do smartly choice filling, और कैसे आप Choice Filling अच्छे से करके चार चार लाख की रैंक पे, पांच पांच लाख की रैंक पे भी इस कॉलेज को ले सकते हैं। बहुत सारे पहले भी बच्चे यहां पर गए इस रैंक के साथ, मिड ब्रांचेस उन्होंने लिए सी एस I T को छोड़ के, बाकी ब्रांच राइट डबल ई को टारगेट कर सकते हो, सिविल को टारगेट कर सकते हो, बट इसमें पूरा का खेल आपका Choice Filling का है कि आप किस तरीके से भर रहे हो, अपग्रेड कर रहे हो, इंटरनली कर रहे हो, क्या कर रहे हो। तो चलो उसकी तो बात हमने बहुत सारी कर ली यार, लाइफ से बातें।
अब हम लोग बात करेंगे सबसे पहले तो Madhav institute of science and technology, technology and science की ब्रांचेस के बारे में। तो सबसे पहली ब्रांच यहाँ पर जो आती है वो पहले नंबर पे नहीं है, लेकिन सबसे पहली है यहाँ पर, वो है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। तो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के बारे में बताएं ऑथर सबसे पहले।
इसको हम देंगे दसवां नंबर, नाइन नंबर दसवां नंबर देंगे, बिकॉज यहां पर आप इसको सोच सकते हैं राइट। रीजन इसको क्या है कि मैकेनिकल और ऑटोमोबाइल कहीं ना कहीं सिमिलर ब्रांचेस हैं, सब ब्रांच है मैकेनिकल की, लेकिन मैकेनिकल को हम एक छठा सातवां नंबर अगर देंगे और यहां पर इसको देंगे दसवां नंबर ऑटोमोबाइल को MITS में। तो जल्दी फटाफट हम चलते हैं केमिकल राइट,
ओ दो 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 आगे बढ़ गए, दो आगे बढ़ गए। ओके, तो यहाँ पर दूसरी ब्रांच आ रही है हमारे पास माधव इंस्टीट्यूट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी ये आप यहां से कर सकते हैं, केमिकल इंजीनियरिंग आप यहां से कर सकते हैं और सिविल इंजीनियरिंग कर सकते हैं यहां से। जल्दी जल्दी में कंप्यूटर साइंस पहले नंबर की ब्रांच है। अब थोड़ा सा काम का यहां पर मुद्दा आया, भी आपको बता दें
ओके, तो पहले नंबर की ब्रांच यहाँ पर आती है माधव इंस्टीट्यूट में computer science and engineering.
Right. So first number की ब्रांच है कंप्यूटर साइंस ऑफ इंजीनियरिंग, अगर आप इस कॉलेज को चूज कर रहे हो। और अगर आप चूज कर रहे हो यहां पर दूसरे तीसरे नंबर की ब्रांच है,
इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन जो है वो तीसरे नंबर पर यहाँ पर खड़ी होती है। दूसरे नंबर पर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आती है। वापस आगे जाना पड़ेगा यार ऑथर, मुझे ऐसा लग रहा है पीछे जाना पड़ेगा। एमई
नहीं मुझे यहां पर पीछे नहीं जाना पड़ेगा। तो हम यहां पर बता रहे हैं जैसे इसमें नई नई ब्रांचेस आई हैं, चार पांच नई ब्रांचेस आई हैं, एआई, मशीन लर्निंग। सो आपको एक मुंह जबानी यहां पर हम रफ आइडिया दे देते हैं।
mathematics and computing,
पहले आप सीएस जाइए, फिर आप जाइए यहाँ पर IT, फिर ईसी जाइए, और उसके बाद चौथे नंबर पे आप देखिए अगर आपको कोर ब्रांच चाहिए तो सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल आप रख सकते हैं।
IT,
और अगर कोर ब्रांचेस नहीं चाहिए तो चौथे नंबर पे सकते हो एआई।
AI.
Okay, artificial intelligence.
right. So AI artificial intelligence आप रख सकते हो। सो, फिर पांचवें नंबर पे आप सिविल रख लीजिए, छठे पे आप मैकेनिकल रख लीजिए और सातवें पे आप इलेक्ट्रिकल रख सकते हैं। इसके बाद आठवें पे आप रख लीजिए मैथमेटिक कंप्यूटिंग। लेकिन जो लोग सीएस बैकग्राउंड से जाना चाहते हैं तो हम एआई चौथे नंबर पे, राइट, मैथमेटिक्स कंप्यूटिंग और आईओटी को पांचवें नंबर पे, मैथमेटिक्स कंप्यूटिंग को छठे नंबर पे और डबल ई आईओटी को इसको सातवें आठवें नंबर पे रखेंगे। सो, इन दोनों को पैरामीटर्स हमने अलग अलग क्यों डिवाइड किया? अगर कोर ब्रांच चाहिए तो कोर ब्रांच का यार अपना ही एक महत्व है, बहुत सारी गवर्नमेंट जॉब में जा सकते हो, बहुत सारी चीजें कर सकते हो, राइट
बहुत सारे लोग गवर्नमेंट कॉलेजेस की तैयारी करना चाहते हैं, सॉरी कॉलेजेस की नहीं, जॉब्स की तैयारी करना चाहते हैं, तो उसके लिए कोर ब्रांचेस कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती हैं।
राइट।
और बाकी अगर किसी को कंप्यूटर वाली टेक्नोलॉजी वाली बूम वाली दुनिया में जाना है जो आजकल सबसे ज़्यादा चल रही है, कहीं ना कहीं आप बाहर भी जा सकते हो देश के, तो artificial intelligence, mathematics and computing और आईओटी जैसी जो ब्रांचेज हैं वो आप लोगों के लिए बनी हुई हैं।
हालांकि ये ब्रांचेस नई हैं, अभी तक इसका बेच नहीं निकला है, लेकिन फिर भी यार आप इसको इसलिए कंसीडर कर सकते हो क्योंकि इन ब्रांचेस में स्कोप आगे चल के अच्छा है।
स्कोप बहुत
हालांकि क्या नॉलेज मिलेगी क्या नॉलेज नहीं मिलेगी अभी सस्पेंस बरकरार है, और सस्पेंस बरकरार होने का रीजन ये है कि अभी तक MITS ने नई नई फैकल्टियों का एक, एक अनाउंसमेंट नहीं किया है कि हम एआई के लिए कौन सी फैकल्टी लेके आ रहे हैं, आईओटी के लिए कौन सी ला रहे हैं। और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है अर्पित, रीजन क्या है कि आप एआई सिखा तो रहे हो और अगर नॉलेज नहीं दे पाओगे, नहीं होगा तो बड़ा टफ हो जाएगा,
बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, सही बात। ब्रांच होने से कोई मतलब नहीं है जब तक उसके अंदर की फैकल्टी जो वो मजबूत ना हो।
right. Definitely this is the reason मैं चूज करूंगा मैकेनिकल सिविल को पहले रादर देन, राइट। अगर कोर ब्रांच ले सकते हो तो, अगर नहीं ले सकते हो तो फिर आप इस ब्रांचेस को पहले रखिए।
MITS। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम MITS की प्लेसमेंट के बारे में बात करते हैं। 2012 से 2014 के बीच में यहाँ पर 12 लाख रुपए तक का प्लेसमेंट जा चुका है मैक्सिमम, 7.5 लाख रुपए तक का मिनिमम। 2015 और 17 की बात करें तो 9 लाख, हाँ वही मतलब एवरेज।
नहीं, मिनिमम से मतलब है एवरेज, राइट।
और 2015-17 की बात करें तो 9 लाख रुपए और एवरेज जो है वो साढ़े पांच लाख, पांच लाख सत्तर हजार रुपए कहीं ना कहीं। 2018 से 20 की बात करें तो 5.3 लाख रुपए और एवरेज जो है वो 4 लाख रुपए यहाँ पर जा चुका है प्लेसमेंट। आगे हम लोग ग्वालियर के कट ऑफ की बात करें, MITS Gwalior के, तो राउथर आपको बता ही चुके हैं कि कट ऑफ आपका 1 लाख से या 1.5 लाख से अंदर होना चाहिए अगर आप बड़ी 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 ब्रांचेस चाहते हैं तो।
CSIT ब्रांच लेना,
जो बड़ी बड़ी ब्रांचेस से मेरा मतलब है जो आजकल ट्रेंड में है, CSIT और AC।
एक एक रफ आइडिया यहाँ पर हम बता देते हैं, राइट। यहाँ पर आपको देखिए रफ आइडिया आपको, अगर आप होम आउटसाइड होम स्टेट है, राइट, जैसे कि आउट आउटसाइड से मतलब यूपी से हो, राजस्थान से हो, यहां से हो, तो आप ओपनिंग क्लोजिंग रैंक यहाँ पर दिए 1,30,000 के अंदर, मतलब कुछ मेन ब्रांचेस हैं, इनको आप टारगेट कर पाओगे। उससे ज्यादा है तो थोड़ा सा टफ होने वाला है। अगर हम जनरल होम स्टेट पे हैं तो यहाँ पर आप मेल हो तो 1,26,000 आप मान लीजिए, जनरल होम स्टेट फीमेल हो तो 1,38,000, राइट, यहाँ पर जनरल ऑटोमोबाइल, जैसे ऑटोमोबाइल ब्रांच के लिए यहाँ पर ये कट ऑफ दिया है। जल्दी से आप बता दीजिए क्या क्या कट ऑफ है।
तो ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कट ऑफ जो हो रहा है हमारा एक लाख चौवालीस हजार तीन सौ इक्कीस हो रहा है आउटसाइड होम स्टेट के लिए। जनरल में अगर आप होम स्टेट में मेल हो, अगर लड़के हो, तो आपका कट ऑफ जो आता है वो जाता है पांच लाख छत्तीस हजार दो सौ बारह पे। ओ माय गॉड, ये क्लोजिंग ऑल इंडिया रैंक बता रहा हूं मैं आपको। और जनरल होम स्टेट जो है फीमेल जो है वो क्लोजिंग ऑल इंडिया रैंक आपकी जाती है पांच लाख छत्तीस हजार दो सौ बारह पे।
राइट, अब हमने पहले बात की थी यार, ऑटोमोबाइल और केमिकल ब्रांचेस आपको मिल सकती हैं, क्योंकि ये जो हमने दसवें नंबर पे रखा था, अगर आपको याद हो तो ये जो पांच लाख गया भी है ना, ये कैसे गया है?
केमिकल मिल सकती हैं, इजीली मिल सकती हैं।
देखिए आप फर्स्ट काउंसलिंग जब करोगे तो यहाँ पर बड़ा टफ होने वाला है, क्योंकि थोड़ा सा मुश्किल भी होने वाला है। और जब अच्छा कॉलेज है और बच्चे क्या करते हैं, लाइन से धड़ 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 सारी ब्रांचेस को भर देते हैं।
एम I T S एक अच्छा कॉलेज है और बच्चे टारगेट करते हैं। मतलब आप ये समझ लो कि जिनके पास बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो वो तो भर ही देते हैं, और अब आप सोचो बजट की भी ना प्रॉब्लम हो, रैंक भी अच्छी आ जाए तो फिर तो सोने पे सुहागा हो गया।
राइट, और, और जब कॉलेज मिलता है, जब पता चलता है कि फीस ज्यादा है, तो बहुत सारे बच्चे स्विच भी करते हैं।
ड्रॉप भी कर लेते हैं कॉलेज को।
सो, यहाँ पर पांच लाख रैंक तक गया है जो ऑटोमोबाइल, यहाँ पर चांसेस आपके बनते हुए हैं। चलिए, और लेकिन ये वेरी भी करता है हर साल, राइट। ओके, सो अब हम सिविल ब्रांच की बात करते हैं यार। तो देखो यहाँ पर सिविल ब्रांच में तो ऐसा है कि आपका यार सीएलसी में जा रहे हो तो राइट, लास्ट ईयर तो मतलब छह लाख की रैंक पे भी मिला था, सात लाख की रैंक की रैंक में, राइट, सात लाख की रैंक पे भी मिला हुआ था।
सात लाख इकतालीस हजार लिखा हुआ है भाई, सोचो अब आप, सात लाख इकतालीस हजार।
सो, ये डिपेंड कर रहा है कि सीएलसी तक अभी, क्योंकि एक सीएसआईटी का एरा चल रहा है। हालांकि जब आप फर्स्ट काउंसलिंग में भरोगे तो ढाई लाख के बाद आपका भी मुश्किल हो जाएगा।
कहीं ना कहीं रौथर सीएलसी राउंड तो ठीक ही है, जो भी आपने थोड़ी देर पहले बोला बजट वाली जो प्रॉब्लम आती है, तो बजट की वजह से भी काफी बच्चे जब ये ड्रॉप करते हैं तो सात लाख इकतालीस हजार जैसा कि आप देख रहे हैं इस तरीके की रैंक्स पे भी आपको सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो है वो mits Gwalior में मिल सकता है। और बाकी कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग भाई मेन, तो कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग जो आपको बता ही दिया है फर्स्ट नंबर की ब्रांच है।
इसको जानना बहुत जरूरी है। बस
आप देख सकते हैं यहाँ पर आउटसाइड होम स्टेट के लिए ओपनिंग रैंक आप देखिए जरा बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस, मतलब बत्तीस हजार आठ सौ अट्ठाईस बहुत बड़ी बात है दोस्त। इस रैंक पर आकर ये ओपन होता है।
होम स्टेट की उससे भी बड़ी है। <laughs>
हाँ, होम स्टेट की तो और भी नीचे है, ये तो आउटसाइड वाली, होम स्टेट की तो और भी नीचे इक्कीस हजार पांच सौ इकतीस पे खुलता है
उसका उसका रीजन ये उसका रीजन ये होता है कि होम स्टेट में ज्यादातर लोग प्रेफर करते हैं कि मैं मध्य प्रदेश से हूँ, चलो यार मध्य प्रदेश में लूंगा, मैं अगर ग्वालियर से हूँ यार मैं यहीं से कर लेता हूँ यार, ठीक है।
मध्य प्रदेश का कॉलेज में, यहीं से कर लेता हूँ।
नंबर वन ब्रांच
अब आप देख लो यहाँ पर अगर क्लोजिंग रैंक भी अगर आप देखोगे, पहले फीमेल का बता देता हूँ, फीमेल का जो ओपनिंग रैंक है वो है आपका इक्कीस हजार पांच सौ इकतीस, और जो क्लोजिंग रैंक है वो भी मतलब एक लाख हम लोग अभी बोल रहे थे, एक लाख से भी नीचे की क्लोजिंग रैंक है इसकी बासठ हजार, बहत्तर हजार और इक्यासी हजार।
बासठ हजार समथिंग, एट्टी वन,
फीमेल के लिए इक्यासी हजार है, मेल्स के लिए बहत्तर हजार है, और जो बाहर के लोग हैं उनके लिए बासठ हजार है। तो दस दस हजार रैंक का डिफरेंस है, लेकिन रैंक का डिफरेंस दस दस हजार में भी एक लाख से भी कम है। तो अब आप खुद ही सोच सकते हो कि इस कॉलेज की क्या प्रेस्टीज है और क्या इज्जत है।
राइट राइट,
लोग मरते हैं इस कॉलेज में आने के लिए, स्पेशली इस ब्रांच के लिए, सी एस कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए।
क्योंकि चौथे नंबर का भी कॉलेज है, ऑब्वियसली यहाँ पर हम ये नहीं कह रहे one of the best college है, लेकिन चौथे नंबर का कॉलेज है तो यस आप इसको कहीं ना कहीं चूज कर सकते हो, इग्नोर नहीं कर सकते, स्पेशली सीएस, राइट।
और सबसे अच्छी बात कि गवर्नमेंट कॉलेज है,
आप गवर्नमेंट में भी अगर आप बता रहे हैं इलेक्ट्रिकल आप इग्नोर कर सकते हो, मान लीजिए ऑटोमोबाइल इग्नोर कर सकते हो, केमिकल इग्नोर, लेकिन हम बात कर रहे हैं यार सीएस की, और सीएस यहाँ पर वैसे भी नंबर वन होती है, तो इसको आपको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना।
केमिकल इग्नोर कर सकते हो।
चलिए जल्दी चलते हैं यहाँ पर,
ओके, <clears throat> तो अब आते हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ये तो आपको आसानी से मिल जाएगा, इसके बारे में हम ज्यादा बात नहीं करेंगे।
राइट, ये आसानी से इलेक्ट्रिकल, राइट, यहाँ पर
इंटरनेट ऑफ थिंग्स ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा, आईओटी। उसके बाद आगे बढ़े electronics and Telecommunication engineering, इसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं आपको।
electronic telecommunication.
आउटसाइड होम स्टेट के लिए क्लोजिंग रैंक जो है वो आती है दो लाख आठ हजार, मेल के लिए होम स्टेट क्लोजिंग रैंक आती है दो लाख आठ हजार और फीमेल के लिए होम स्टेट में क्लोजिंग रैंक आती है दो लाख आठ हजार।
अच्छा,
सेम ही है बिल्कुल एक तरीके से।
अब ये सेम क्यों है, मैं थोड़ा सा आपको एक रफ आइडिया दे देता हूँ। देखिए जब क्या होता है ना कि ये हमने जो क्लोजिंग रैंक ली है कि अगर आप मान लीजिए यहाँ पर सीएलसी में लेते हो, लास्ट टाइम पे आप जाते हो या किसी का भी एक एक्सेप्शनल केस भी हो जाता है दस लाख की रैंक पे, तो क्लोजिंग रैंक दस लाख हो गई। तो जब भी आप क्लोजिंग रैंक और ये सारी चीजें देखोगे, आपको ये देखना है कि उस क्लोजिंग रैंक में आखिर कितने बच्चों ने एडमिशन लिया है, क्योंकि अगर एक्सेप्शनल एक आध है तो वहां पर बड़ा टफ होने वाला है।
एडमिशन लिया, मतलब वो एवरेज निकाल के बताते हैं।
इसलिए हम एवरेज पे फोकस करते हैं कि अगर आठ लाख की रैंक में एक बच्चे ने लिया है तो बाय लक उसको वो चीज मिल चुकी है at the time of counselling, at the time of CLC, maybe at the time of right something, कोई भी रीजन हो सकते हैं,
हाँ, नहीं तो कई बार बच्चे ऐसा भी बोलते हैं कि सर आपने तो बोला था पांच लाख के नीचे मिलेगा ही नहीं, मुझे तो आठ लाख में मिल गया।
right.
तो भाई वो आपका लक है, प्योर लक है, अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, हमारी तरफ से आप लोगों को बहुत बधाई है।
लक इन द सेंस हमने काउंसलिंग समझाई है, बताई है ये लक भी कैसे काम करते हैं, कैसे काम करते
बताइए, कहीं ना कहीं मैटर करता है। ओके, तो यहाँ पर अब हम आ गए हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इसको आगे बढ़ा तो रहा था, मेरा ख्याल में ये आसानी से मिल ही जाएगा लोगों को।
हैं ये you know information technology.
IT का इंटरनेट ऑफ थिंग्स है और मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग, इसको भी आगे बढ़ा दो। मैकेनिकल इंजीनियरिंग भी ये आ गया है, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग।
चलो हम आगे चलते हैं।
फैसिलिटीज की बात करते हैं तो फैसिलिटीज यहाँ पर रॉदर जो सब जगह होती है वो है ही, लेकिन मेन क्यों सीएस सबसे ज्यादा अच्छा है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर फैसिलिटीज बहुत सारी हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं सेंट्रल कंप्यूटर सेंटर जो है इसका, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये टाइमिंग वाइमिंग तो छोड़ दो, लेकिन इस सेंटर के अंदर आपको हाई से हाई, एडवांस से एडवांस टेक्नोलॉजी मिल जाएगी कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स के लिए। अच्छे कंप्यूटर्स, अच्छे सॉफ्टवेयर्स, अच्छी पढ़ाई, बजट अच्छा होता है।
अच्छा, बजट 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 अच्छा होता है इस कॉलेज के बाद और खर्च करता है मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं बोलो एक क्यूरियसिटी आगे बढ़ने की।
बिल्कुल,
अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हो जब नई ब्रांचेस आई तो सबसे पहले इसने कहीं ना कहीं हाथ मारा, इन द सेंस एक कोशिश की, लाने की कोशिश की, <laughs> राइट।
कोशिश करी, कोशिश करी, पढ़ेगा इंडिया तभी तो पढ़ेगा इंडिया। <laughs>
सो डेफिनेटली अब ये अच्छा कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन आ, कुछ नए चेंजेस करना बहुत जरूरी है मेरे भाई, अगर आप बढ़ना भी चाहते हो
लेकिन रॉथर जिस हिसाब से इस कॉलेज की रैंकिंग है, चौथे नंबर का ये कॉलेज है, मुझे लगता है कि इसने अगर हाथ कहीं पे मारा है तो वो हाथ अंदर जाके कुछ निकाल के ही लाएगा वो।
कुछ सोच के ही करा हुआ, राइट, डेफिनेटली।
ओके, तो आगे हॉस्टल, वो तो देखो आपको सब जगह मिलेंगे, हॉस्टल मिलेंगे, जिम्नेशियम मिलेंगे,
स्पोर्ट्स वगैरह भी आपको मिल जाएंगे, right, medical and dispensary, OPD वगैरह ये सारी चीज आपको मिल जाएगी यहाँ पर।
ये तो सब गवर्नमेंट कॉलेजेस में आपको मिलेंगे। ये हॉस्टल आ गया, जिम्नेशियम हो गया।
गेस्ट हाउस भी ओके, हालांकि गेस्ट हाउस में रुकने को आपको नहीं मिलेगा, जनरल हिस्ट्री मिल जाएगा।
<laughs>
चलिए तो हम नेक्स्ट चलते हैं। अब कुछ एसोसिएट प्रोफेसर और ये तमाम लोग हैं। सो आई होप ये वीडियो आपको थोड़ा सा हेल्पफुल रहा होगा, राइट। उसके बाद भी अगर आप कुछ पूछना चाहते हो तो पूछो, हक से चलो करें इंजीनियरिंग, नीचे जाओ कमेंट करो और पूछो अपना सवाल।
नीचे
सो, और कुछ बचे?
बिल्कुल बचा है यार। अगर आप लोगों को अभी भी कोई डाउट हो काउंसलिंग से रिलेटेड या किसी और चीज से रिलेटेड, क्योंकि डीटी की काउंसलिंग जो है वो 24 से 28 तारीख तक चलने वाली है, आज 27 हुई है, अभी भी हमारे पास 2 दिन बचे हैं, आज का दिन और कल का दिन। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, स्टूडेंट खबरी 100 Percentile दोनों ही हमारे चैनल हैं, डेडिकेटेड चैनल्स हैं, आप लोग दोनों चैनल्स पर सवाल पूछ सकते हैं। हम लोग आपके साथ इसी तरीके से बने रहेंगे। मैं हूं अर्पित कुमार शर्मा, मेरे साथ थे ऑथर जैलिस, आप लोग देख रहे थे 100 Percentile.
चलिए अब जल्दी से देखिए, हम दूसरा यहां पर बनाने जा रहे हैं वीडियो दूसरे किसी कॉलेज पे, तो जल्दी इसको देखो, सब्सक्राइब करो, नेक्स्ट सीरीज मिलेगी।
इसको देखो फटाफट दूसरे पे आओ। Thank you, take care, love you all, hasta la vista.